कि चौदह महीना में क्या चौदह बेड भी बढ़ा पाए हैं बिहार में? सरकारी अस्पतालों में तो वहाँ नो बेड के वैकेंसी लगी, बोर्ड लगी हुई बड़ी बड़ी। प्राइवेट अस्पतालों से लोगों को निकाला गया कि हमारे यहाँ ऑक्सीजन नहीं।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। बिहार में भी संक्रमित मरीजों का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। चिंताएं लोगों की बढ़ने लगी हैं अपने अपने कारोबार को लेकर, और अस्पतालों में बेड्स की जो संख्याएं धीरे धीरे कम होती जा रही हैं उसको लेकर ऑक्सीजन सिलेंडर के भी जो कह सकें पर्याप्त मात्रा में जितनी ज़रूरत है वो भी फिलहाल नहीं मिल पा रहे हैं। ऐसे में सवाल खड़े हो रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ जनतांत्रिक विकास पार्टी के अध्यक्ष अनिल कुमार जी हैं। ऐसे तो इनकी पार्टी भी है, लेकिन ये कारोबारी भी है। पटना में आपका कारोबार है। आज ही जब बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से हमने बातचीत की, सवाल पूछे गए, वो कोरोना की वैक्सीनेशन की दूसरी डोज लेने गए थे, उन्होंने कहा कि सत्रह तारीख को सर्वदलीय बैठक है, उसके बाद फैसला लिया जाएगा। तो क्या लगता है कारोबार को क्षति पहुंचने लगी है या फिर सब कुछ ठीक चल रहा है?
देखिए, अभी तो ऐसा हो गया है कि कारोबार तो लगभग बंद हो गया है बिहार के।
सात बजे ही बंद हो जा रही है दुकानें, तो दिन भर तो चल रहा है।
नहीं, सात बजे ही नहीं, बिहार का कारोबार लगभग मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद लगभग बंद हो गई है। चूँकि जिस तरह से लाठियों का बिहार के प्रशासनिक लोग लाठी पटक रहे हैं, केस मुकदमे कर रहे हैं, तो लोग डर गए, सहम गए और अपने अपने कारोबार को समेट लिया। और बिहार में बहुत बड़ा कारोबारियों को एक बहुत बड़ा नुकसान सामने दिख रहा है और लोगों को नुकसान हो रहा है। तो कोरोना तो एक अलग मार होगी, मार कर रही है, लेकिन उद्योग जगत में, कारोबार जगत में जो कारोबार बंद हो गया है, बंद हो रहे हैं, तो उसका एक अलग मार पड़ रहा है बिहारियों के ऊपर।
नहीं, कारोबार को लेकर तो चिंताएं हैं, लेकिन हम जब आम लोगों से मिल रहे हैं तो अब समस्याएं आ रही हैं कि बेड्स को लेकर। हालांकि स्वास्थ्य मंत्री हर रोज़ एक नए अस्पताल का निरीक्षण करते हैं, कभी पीएमसीएच जाते हैं, कभी एनएमसीएच जाते हैं, आज आईजीएमएस गए थे।
स्वास्थ्य मंत्री जिनकी बात आप कर रहे हैं, बिहार के मुख्यमंत्री जिनकी बात आप कर रहे हैं कि वो तो कोरोना का टीका ले लीजिए, लेकिन बिहार वासियों को कोरोना का टीका कब मिलेगा? अभी
नहीं, वो तो कह रहे हैं कि ले रहे हैं लोग और घर से निकले ले।
ये तो अभी टीका उत्सव मना रहे थे, इनको कहना चाहिए कि टीका उत्सव के समय बिहार में टीका उपलब्ध नहीं था, संख्याएं बहुत कम हुई जहां टीका लोगों को नहीं दिया गया। लोग छुट्टियों में छुट्टी ले लेकर के अस्पतालों के लाइन में लगे और उन्हें टीका नहीं मिला, चूँकि टीका ही नहीं था। तो बिहार के मुख्यमंत्री के लिए जरूर टीका का उपलब्ध कराया गया, लेकिन बिहार वासियों के लिए उपलब्ध नहीं है। अभी तो 45 वर्ष के ऊपर से लोगों को मिल रहा है और 45 से नीचे वाले भी हमारे भाई जो हैं कोरोना के संक्रमण में मर रहे हैं, तो बिहार वासियों की चिंता नीतीश कुमार को कब होगी?
नहीं, वो तो कह रहे हैं कि चिंताएं हमारी हैं, सत्रह तारीख को सर्वदलीय बैठक है, उसके बाद फैसला लिया जाएगा।
ये चौदह महीना हो गए कोरोना को आए हुए, शर्मसार हैं हम, हम शर्मसार हैं, लेकिन बिहार की सरकार हमें नहीं लगता है कि थोड़ी भी संवेदना इस सरकार के अंदर है। अगर थोड़ी भी संवेदना होती तो मैं राजनीति नहीं करता हूँ, राजनीति नहीं करता हूँ, लेकिन अभी के समय में बिहार के मुख्यमंत्री को इस्तीफा दे देना चाहिए था। जिस तरह से उन्होंने बिहार वासियों को छोड़ दिया मरने के लिए, मारने के लिए, तो निश्चित रूप से हट जाना चाहिए।
अनिल जी,
अभी मैं अभी कहना चाहता हूं कि अभी कल की ही घटना थी जो नालंदा मेडिकल कॉलेज अस्पताल में एक हमारा भाई अपने पिता के लिए, वृद्ध पिता के लिए तड़प रहा था, एक बहन तड़प रही थी और तड़पते तड़पते उसका पिता, वृद्ध पिता खो दिए, नहीं रहे, और वहीं पर इस सूबे का मंत्री उपलब्ध थे, वहां कुछ नहीं करा सके। तो इस आंख में अगर कुछ नहीं रह गया है इस सरकार को, तो फिर क्या हो सकता है, कैसे चल रहे?
अनिल जी, अभी आपने अभी आपने कहा कि हम राजनीति नहीं कर रहे हैं, लेकिन अभी आप फिर वही कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बिहार के लोग चिंता नहीं कर रहे हैं। वो एक तरफ कह रहे हैं कि हम रोज़ हर एक चीज़ पर नज़र बनाए हुए हैं,
तो अगर नज़र बनाए हुए हैं तो सरकार को सामने आके कहनी चाहिए कि चौदह महीना में क्या चौदह बेड भी बढ़ा पाए हैं बिहार में? चौदह महीना से कोरोना है बिहार में, विश्व में, तो क्या चौदह बेड भी, मैं दावा करना चाहता हूं पूरे बिहार के साथ, मैं सामने मैं दावा के साथ कहना चाहता हूं कि मुख्यमंत्री जी एक भी बेड बिहार में बढ़ाने का काम नहीं किए हैं। कुछ हुआ होगा तो घटा होगा, बिहार में बढ़े नहीं हो।
मतलब जितनी बेड 2020 में थी उतनी ही 2021 में है।
आज भी उतने ही बेड है। वर्ल्ड क्लास अस्पताल बनाने के सपना दिखाते हैं, लेकिन आज बिहार के लोग जब मर रहे हैं बेड के लिए, जब जा रहे हैं सरकारी अस्पतालों में, तो वहाँ नो बेड के वैकेंसी लगी, बोर्ड लगी हुई बड़ी बड़ी।
नहीं, देखिए, हमने भी अभी थोड़ी देर पहले पटना के डीएम से बातचीत की थी, उन्होंने कहा कि बेड्स की संख्या इसलिए राजधानी पटना में कम हो रही है क्योंकि अन्य ज़िलों से जो लोग हैं वो पटना में आ जा रहे हैं, तो उनका भी इलाज हो रहा है।
देखिए, अन्य जिलों से आज आ रहे हैं तो हमारा बिहार तो है ही ना भाई, बिहार के लोग कहीं भी स्वतंत्र हैं इलाज कराने के लिए। अगर अन्य जिलाओं में मुख्यमंत्री 16 साल रहते हुए, डबल इंजन की सरकार 16 साल से रहते हुए, अगर अन्य जिलाओं में अस्पताल नहीं बना पाई तो ये किसका, किसकी कमी है? अगर अन्य जिलों में अस्पताल अगर रहती तो अन्य जिला से लोग नहीं आते। तो बिहार में तो कहीं भी अगर इलाज कराना है तो पटना आना पड़ेगा, और पटना में अस्पताल हम लोग देख रहे हैं कि कुव्यवस्था का शिकार है, बिल्कुल अव्यवस्थित है। और आज तो बड़ा मुझे सुबह से ही आश्चर्य हुआ और मैं हतप्रभ हूँ कि बिहार में ऑक्सीजन नहीं है, ऑक्सीजन बहुत कम मात्रा में है। अस्पतालों से लोगों को निकाला गया, प्राइवेट अस्पतालों से लोगों को निकाला गया कि हमारे यहाँ ऑक्सीजन नहीं है।
तो कैसे जान बचेगी?
तो ऐसे स्थिति में बिहार की सरकार आ, अभी तक कोई फैसला नहीं ले पाई है कि ऑक्सीजन हम कहाँ से ला रहे हैं, कैसे ला रहे हैं। और कभी भी आ करके किसी ने अब अस्पताल के मालिकों को, जो अस्पताल के डॉक्टर हैं, उन्हें नहीं ये सूचना दिया पाया, जो प्राइवेट अस्पताल है, जो सरकारी अस्पताल है, कि मैं आपको ऑक्सीजन की कमी नहीं होने दूंगा।
नहीं तो जिस तरह से आप बात कर रहे हैं, अनिल कुमार जी से बात कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में क्या सरकारी अस्पताल के साथ साथ प्राइवेट अस्पतालों में भी कोरोना का इलाज कर पाना संभव नहीं रहेगा?
देखिए, आज आज मैं सुबह से जब पहला हमें आया एक यहाँ के प्राइवेट अस्पताल से खबर आई, हमारे कुछ रोगी वहाँ पे थे, हमारे जानने वाले, उन्होंने मुझे फ़ोन किया सुबह सुबह कि हमें इस अस्पताल से निकाला जा रहा है कि यहाँ ऑक्सीजन नहीं है, और सारे लोगों को उस अस्पताल से निकाला गया कि ऑक्सीजन की कमी है, यहाँ ऑक्सीजन उपलब्ध नहीं है।
जैसी स्थिति है।
आनन फानन में शायद आज पटना जिला पदाधिकारी की भी एक बैठक हुई उन लोगों के साथ, लेकिन ऑक्सीजन की कमी जो है उसे दूर करने की तैयारी नहीं हो पाई और ऑक्सीजन की कमी हो रही है और अभी भी बिहार की सरकार और उस पर चेत नहीं रही है। ऑक्सीजन की व्यवस्था अगर व्यवसाय में कहीं अगर हो रहा है तो उसे नहीं बंद किया जा रहा है कि अभी केवल इसे मेडिकल सुविधा के लिए रखा जाए। इसे ये किया जा सकता था कि हम किसी तरह के काम में अभी नहीं दें ऑक्सीजन, केवल मेडिकल सुविधा के लिए रहेगा, लेकिन अभी भी ये सरकार नहीं कर पा रही है।
देखिए, कुल मिलाकर अनिल कुमार का साफ साफ ये पूछना है, ये सरकार के द्वारा तरफ से आ, सवाल वो पूछ रहे हैं, सरकार से जवाब की अपेक्षा रख रहे हैं कि कब तक आखिर अस्पतालों में बेड्स की जो संख्याएं हैं जो कम पड़ रही हैं उसे पूरी की जाएगी। और जहां तक बात ऑक्सीजन सिलेंडर्स की है तो आने वाले समय में क्या निजी अस्पतालों में भी इलाज कराना काफ़ी दूभर हो जाएगा, ये एक सवाल खड़ा हो रहा है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।